इस वीडियो में हम आखों का तनाव कम करने के लिए डार्क मोड का इस्तिमाल करेंगे। ये कैसे किया जाता है? वो डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। जब हम एमेल एटेच्मेंट बेजते हैं तो उसकी कॉपी बनती है। वो कॉपी वापस आती है। फिर हम कॉपी पे कर दिया हमको पता भी नहीं चलेगा। इसलिए ये सेफ भी नहीं है। तो करना क्या चाहिए? एक बहतर तरीका इस्तेमाल करते हैं। जब आप नया फाइल बनाते हैं और आपको वो फाइल सेव करना है, तो कहा करना है? वन ड्राय में करिए, लोकल पीसी में नहीं। उससे काफी फाइदा होता है। अब शेयर करना है तो ये बटन दबाईए। इसमें जिसको भी भेजना है उसका इमेल आइडी डाल दीजे। बहर वाले लोगों का भी इमेल आइडी चलता है। जीमेल, याहू, अपने सप्लायर, कस्टमर, सब चलेगा। लेकिन ये इमेल डालन के बाद send button नहीं दबाना है। रुक जाओ, एले सोचो क्या हो रहा है, link जा रहा है, किस प्रकार का link जा रहा है, anyone with a link का मतलब क्या है? मतलब यह है, कोई भी इस link को खोल सकता है, कोई भी आपका document देखके चलेगा, नहीं चलेगा तो ये जो है, change करना पड़ेगा, anyone with a link नह हमने अल्यडी बोल दिया है, specific people, उनको edit करना, allow करना है या नहीं करना है, वो भी अपने हाथ में है, अगर excel report भेज रहा है, तो edit मत करो, download भी नहीं करना है, कोई बात नहीं, वो भी block कर सकते है, ये सब होने के बाद apply बोलके, mail check करना, भेज देना, अभी क्या जा रहा है, mail तो change करेंगे उस file को, कैसे करेंगे, उनको mail आएगा, link पे click करेंगे, वो खुलेगा browser पे, अगर चाहिए, तो full version word में भी खोल सकते हैं, लेकिन उनके पास word नहीं है, office subscription नहीं है, चलेगा, browser पे खुलेगा, edit भी होगा, और वो जो भी edit करेंगे, वो सब अपने एक ही file में आ रह काम हो गया, सबने edit कर दिया, तो उनको जो permission दिया है, वो निकाल भी सकते हैं, वापस share में जाना है, वो तीन dot जो है, उस पे click करना है, उसमें आएगा more options, manage access, उसमें जाके link हटा दो, उनका permission निकल गया, और एक चीज है, उन्होंने ये mail दूसरे किसी को forward किया, तो क्या कुछ नहीं होगा, ये safe है, वो link forward करने से चलेगा ही नहीं, इसलिए one drive से document sharing करिए, और अपना काम efficient बनाईए, अगर ये video अच्छा लगा, तो दोस्तों के साथ share भी कीजिए, धन्यवाद,